हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आती है तो इसे LIKE करें, SHARE करें और हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें।
karele ka Achar बनाने के लिए मैंने इन करेलों को साफ से धो लिया है। धो के मैंने इसे सुखा लिया है। अब मैं इसके ऊपर और नीचे दोनों सिरों को काट दूंगी। तो फ्रेंड्स, karele ka Achar काफ़ी स्वादिष्ट होता है और हम इसे अच्छे से बनाएं तो यह साल भर तक ख़राब नहीं होता है। अब हम इसको अपने मनचाहे शेप में हम इसे काट सकते हैं। इस तरह से मैं काट रही हूँ, आप लंबा लंबा भी काट सकते हैं। काटने के बाद हम इसमें एक चम्मच नमक डाल के नमक को अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिला के हम आधे घंटे इसको ऐसे ही रहने देंगे, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। आधे घंटे तक हम इसे ढक के रख देंगे। आधा घंटा हो चुका है। अब इस करेलों ने पानी छोड़ दिया है। इसमें मैं एक्स्ट्रा और पानी डाल के इसे अच्छे से वॉश कर लूँगी और किसी बर्तन में छान लूँगी। पानी अलग हो जाएगा। उसके बाद में किसी कपड़े में इन करेलों को फैला लूँगी और इसे सुखा लूँगी। इतना सुखाना है कि जिससे इसका बाहर का पानी सूख जाए और ज़्यादा नहीं सुखाना है। यदि धूप में सुखाएंगे तो, यदि तेज़ धूप आ रही है तो हम आधा घंटा सुखाएंगे तो ये अच्छे से अचार बनाने लायक हो जाएंगे। और यदि धूप नहीं है तो हम इसे पंखे में 1 घंटा पंखे में सुखा सकते हैं। पंखे में 1 घंटे में अचार बनाने लायक सूख जाएगा। और इसके अलावा फ्रेंड्स, मैंने एक आम को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। ये है आम, इसे आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। मैंने बारीक बारीक काटा है। और इसके बाद में एक बर्तन में कुछ मसाले जो हैं उन्हें भून लूँगी। यह है जीरा और यह है सौंफ, अजवाइन और मेथी। सारे मसालों को हम थोड़ा सा हल्का भूनेंगे, अधिक नहीं भूनेंगे। इतना भूनेंगे कि इनका जो मॉइस्चर है वो उड़ जाए और हल्की सी खुशबू भुनी हुई जैसी मसालों की आ जाए। अधिक रोस्ट नहीं करेंगे। मैंने फ्लेम ऑफ कर दी है। अब फ्लेम ऑफ करके भी मुझे इस तरह से चलाना पड़ेगा, नहीं तो ये बर्तन जो है गर्म है, मसाले नीचे से जल सकते हैं। अब इन सारे मसालों को हम दरदरा पीस लेंगे मिक्सी जार में डाल के। इनमें सरसों जो थी, सरसों के मस्टर्ड सीड जिसे कहते हैं, सरसों के बीज, वो भी उनको भूनना नहीं है, उन्हें हमने कच्चा ही अच्छे से धूप दिखा लेना है। कच्चा ही इसमें डाल के इसे अच्छे से पीस लेना है, दरदरा पीसना है फ्रेंड्स। अब ये देखिए करेले मैंने धूप में सुखाए थे, अब ये अच्छे से सूख चुके हैं, अचार बनाने लायक ये हो गए हैं। अब एक बर्तन में तेल गर्म करेंगे। तेल में से धुआं उठने लग जाए तो हमने फ्लेम को ऑफ कर देना है। तेल में धुआं उठने लगा है फ्रेंड्स, अब मैं फ्लेम ऑफ कर दूंगी। फ्लेम ऑफ करने के बाद इसमें मैं हींग डालूंगी थोड़ा, और ये है हल्दी पाउडर। हींग और हल्दी पाउडर मैंने फ्लेम ऑफ करने के बाद डाला है। और थोड़े से मैं कलौंजी के बीज भी डाल दूंगी और उसमें मैं करेले जो हैं इनको अच्छे से तेल लगा लूँगी। तेल में इसको अच्छे से पलट लूँगी ताकि तेल और हल्दी वाला तेल जो है ये पूरे करेलों में अच्छे से लग जाए।
अब फ्रेंड्स हम इसमें सारे मसाले मिलाएंगे। सबसे पहले जो बारीक कटे हुए आम हैं वो डालेंगे। उसके बाद जो मसाले मैंने अभी मिक्सी में पीस रखे हैं वो डाल देंगे। और ये है कश्मीरी लाल मिर्च और ये नॉर्मल लाल मिर्च है, ये है काला नमक और सादा नमक, और ये है विनेगर यानी कि सिरका। अब इन सारे मसालों को अच्छे से हम मिला लेंगे। मसाले मिल चुके हैं फ्रेंड्स, ये अचार बन चुका है। अब हम इसे किसी एयर टाइट डिब्बे में रख देंगे। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स।